हम आपके साथ अभी डिसकॉस कर रहे थे importance of location and fertility जो भूमिया शेहर के पास हैं उनमें वो expensive हैं उनमें production भी बतला कि जो भी होगा वो महंगा होता है और जो भूमिया शेहर से दूर हैं वो comparatively cheap हैं तो इस तरह की जो भूमिया जो की जिनकी स्थिती के उपर निर्वर करती हैं वो जैसे शेहर भी आपको बताए शेहरों की निकट कमूल अधिक होता है और शेहरों से दूर इसके कमूल कम होता है उसी तरह से भूमिया अगर उर्वरक है उप जाओ है और उस तरीके से तो भी उप एक्सपेंसिव होगी और अगर जो खेती योग ये भूमिय है वो अच्छी मिलेगी और जो खेती योग भूमिय नहीं है वो थोड़ी सी बंजर भूमिय वो आपको सस्ती मिलेगी इसी तरह का से जलवाईयू भी है और आपके वर्शा आदी के उपर निर्वर करता है कि हमारी भूमिय और वर्ख है कैसी जलवाईयू में पाई जाती है उसकी वर्शा की स्टेटस क्या है उसके आसपास का शेहर का स्टेटस क्या है उस हिसाब से भूमिय की कॉस्ट बढ़ती और भूमिय की कॉस्ट घटती है और यही हमारा एक characteristics of land में आता है कि हमारे पास जब कभी भी होगा तो importance of location और fertility important होती है उसके बाद फिर है essential factor, सबसे जादा जरूरी है कि यह essential factor है, बिना land के you can't produce anything भूमी उत्पादन का एक अनिवारे और original और primary factor है क्योंकि भूमी के बिना किसी भी प्रकार का उत्पादन कारे नहीं हो सकता चाहे वो आप कृशी करें, चाहे आप उत्योग धंदा करें, चाहे वेपार करें, चाहे आप परिवहन करें, आदी के कोई भी कारे को करने के लिए भूमी की आविशक्ता होती है यह एक essential factor है, आप बिना भूमी के कुछ भी नहीं कर सकते बिना भूमी के आप कुछ नहीं कर सकते, इसलिए यह हमारे लिए किसी भी production को करने के लिए भूमी अनिवार है यह आज आपका समाप्तुगा, characteristics of land, कल हम आपको पताएंगे importance of land आज के लिए इतना काफी